जनपद आगरा में निजी स्कूलों की मनमानी को लेकर पहले से ही कई सामाजिक संस्थाएँ उनका विरोध कर रही हैं और शासन प्रशासन को उनकी कारगुजारियों से रूबरू करा रही हैं। इसी क्रम में निजी स्कूल के रवैये से खफा एडवोकेट रोहन चौधरी ने मुख्यमंत्री से सूचना के अधिकार के अधिनियम के अनुसार सूचना मांगी है कि निजी विद्यालयों में हर साल किताबें क्यों बदल दी जाती हैं। अगर इस तरह किताबें बदली गईं तो कई नुकसान हैं, जैसे कागज पर्यावरण पेड़ पौधे से बनता है। जब हर साल किताबों में इतना कागज खर्च होगा तो पेड़ पौधे काटने पड़ेंगे, जिससे पर्यावरण का संतुलन भी गड़बड़ होगा। इसके अलावा निजी स्कूल वाले लोग अपने आर्थिक लाभ की वजह से किताबों को हर साल बदलवा देते हैं। एडवोकेट रोहन चौधरी का कहना है कि हम मुख्यमंत्री से यह जानना चाहते हैं कि शासन या प्रशासन ने ऐसा कोई आदेश दिया है कि निजी विद्यालय में हर साल किताबें बदली जाएं। अगर ऐसा कोई आदेश नहीं है तो निजी स्कूलों में कार्रवाई क्यों नहीं की जा रही है।
मैंने आरटीआई माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी से मांगी है और उनके माध्यम से शिक्षा विभाग से भी मांगी है कि जो प्राइवेट स्कूल वाले हैं, जो सरकार से मान्यता प्राप्त हैं, जो हर साल नया सिलेबस बच्चों को पढ़ने के लिए बाध्य करते हैं। तो मैं जानना चाहता हूँ, जब एक सरकार पाँच साल चलती है तो ये किताब भी कम से कम पाँच साल चलनी चाहिए। हर साल किताब चेंज होती है तो इससे पर्यावरण को काफ़ी नुकसान होता है, क्योंकि काफ़ी पेड़ कटते हैं, उन, उनसे पेड़ लकड़ियों से तो कागज़ बनते हैं ये। तो यदि ये किताब चलें तो कम से कम पर्यावरण को नुकसान भी कम हो। और जैसे बच्चे हैं जो पिछली क्लास के अगली क्लास में आ रहे हैं तो वो अगली क्लास वाले बच्चों से किताब ले सकते हैं पढ़ने के लिए। उनको नई किताब लेनी पड़ती है, उनमें कुछ गरीब तबका की होते हैं, उनको बड़ी परेशानी होती है। तो इसलिए हम चाहते हैं कि पुरानी किताबों को ही सरकार चलाए, उसका एक समय सीमा होनी चाहिए कि पाँच साल चलें या चार साल चलें, तो उससे बच्चों का भी पैसा बचे।
अभिभावकों का।
तो ये चीज़ आपके अंदर कैसे आई?
हाँ।
क्या सोचा आपने मतलब?
हमारे भी बालक पढ़ रहे हैं स्कूल में तो हमें भी हर साल नई किताब दिलवानी पड़ती है उनको। तो यही समस्या पूरे उत्तर प्रदेश में क्या पूरे हिंदुस्तान में है ये समस्या कि प्राइवेट स्कूल वाले अपनी हर साल नए सत्र में नई किताब लगवाते हैं और बाध्य और करते हैं कि आपको ये लेनी पड़ेगी, ऊपर का आदेश है।
मनमाने ढंग से।
तो हमने सरकार से पूछा है कि क्या सरकार ने ऐसा कोई आदेश या कोई शासनादेश या ऐसा कोई कानून बनाया है कि प्राइवेट स्कूल वाले हर साल क्या अपनी नई किताब लगाएंगे? तो हम उस कानून को जानना चाहते हैं सरकार से। और यदि कोई कानून नहीं है तो प्राइवेट स्कूल वाले ऐसा क्यों करते हैं, उसके लिए फिर सरकार उन पर कोई कार्रवाई करे।
DG MAHARAJA NEWS के लिए शैलेंद्र लवाने की रिपोर्ट।